Friend I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग गोली दर्पण के न्यूमेरिकल साथ साथ क्वेश्चन देखेंगे। इसके पहले हमने एक वीडियो और अपलोड कर दिया है, यदि वो पहला वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लीजिए, क्योंकि उस चैप्टर का ये सेकंड वीडियो हो। ठीक है, तो पहले आप फर्स्ट वीडियो अगर नहीं देखें तो उसको जरूर देख लीजिएगा, तब आप सेकंड देखिएगा, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। यदि किसी वस्तु को 2.5 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के ध्रुव से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है तो उत्पन्न आवर्धन। देखिए, आवर्धन जब भी निकालना होगा तो वस्तु से दूरी और प्रतिबिंब की दूरी दोनों पता होनी चाहिए। तो देखिए, पहले क्या करेंगे उसको हम निकालने के लिए हम जानते हैं कि हमारा फार्मूला क्या होता है, एक बटे एफ बराबर कितना होता है, एक बटे बी प्लस के एक बटे यू होता है। ठीक है, अब यहाँ फोकस दूरी कितना दिया है, 2.5 दिया है। दर्पण कौन सा है, अवतल है। अवतल में क्या लिया जाता है, माइनस में लिया जाता है। तो क्या होगा, एक बटे माइनस के कितना हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा। ये माइनस में होगा। ये किसके बराबर होगा, देखिए यहाँ ध्रुव से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा तो वस्तु रखा है, तो हमें पहले क्या निकालना पड़ेगा, इसकी प्रतिबिंब की दूरी निकालना पड़ेगा। और ये कितना दिया है, यू का वैल्यू कितना दिया है, देखिए 5 सेंटीमीटर दूरी पर, तो कितना होगा, माइनस के 5 होगा। क्योंकि जो अवतल दर्पण होता है उसमें क्या होता है, तीनों वैल्यू माइनस में होते हैं। ठीक है, तो एक बटे अगर बी का वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटे बी बराबर कितना हो जाएगा, ये देखिए ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, यहाँ हम लगा देते हैं इसको, यानी एक बटे बी किसके बराबर हो जाएगा, ठीक है, एक बटे बी किसके बराबर होगा, माइनस के, देखिए माइनस है ऊपर लिखा जाए चाहे नीचे, कोई दिक्कत नहीं होती, तो माइनस के दो दशमलव पाँच होगा, दो दशमलव पाँच। और देखिए माइनस उधर जाएगा तो प्लस के कितना हो जाएगा, एक बटे पाँच हो जाएगा, प्लस के एक बटे क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब देखिए दशमलव हटाएंगे कितना हो जाएगा, एक जीरो बढ़ जाएगा। ठीक है, कितना होगा, तो उसको काट दीजिए, पच्चीस पच्चीस और पाँच दूनी दस। अब देखिए इसको एलसीएम ले लीजिएगा, तो एलसीएम जब लेंगे इसको तो देखिए यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है, तो एलसीएम कितना आएगा, पाँच ही आएगा। कितना आएगा एलसीएम, पाँच ही आएगा। अब ऊपर कितना है, ऊपर देखिए इधर माइनस दो है, कितना है माइनस दो, और इधर कितना है प्लस के एक। ठीक है, तो माइनस दो में से एक जाएगा कितना बचेगा, माइनस के एक बचेगा। कितना बचेगा, माइनस के एक बचेगा। और नीचे कितना है, पाँच है, कितना है, पाँच है। और ये किसके बराबर, देखिए एक बटे बी के बराबर है, तो अगर बी का वैल्यू निकालना चाहे तो कितना हो जाएगा, देखिए अगर हम बी का वैल्यू निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ये माइनस के पाँच हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बी का वैल्यू माइनस के पाँच हो जाएगा। अब आवर्धन निकालना, तो आवर्धन नियम बराबर होता है कितना है, माइनस के बी, देखिए माइनस के बी बटे कितना होता है, यूँ होता है, माइनस के बी बटे यू होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर वैल्यू रख देंगे तो माइनस बी, बी का वैल्यू कितना दिया है, माइनस के पाँच दिया है। कितना दिया है, माइनस के पाँच दिया है। कितना दिया है, माइनस के पाँच दिया है। ठीक है, और यू का वैल्यू कितना दिया है, यू का वैल्यू यहाँ पर देखिए पाँच दिया है। कितना दिया है, पाँच, इसको भी माइनस में रखेंगे। ठीक है, अब देखिए माइनस माइनस से क्या होगा, प्लस हो जाएगा। अब पाँच से पाँच कट जाएगा तो कितना बचेगा, एक बचेगा। कितना बचेगा, एक, लेकिन यहाँ पर माइनस है तो कितना बचेगा, माइनस एक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है देखिए दिया है एक प्रतिबिंब का आवर्धन एक दशमलव पाँच है और गोली दर्पण से वस्तु की दूरी दिया है तो प्रतिबिंब पर बनेगा। तो निकालते हैं आवर्धन के फार्मूले से एम बराबर कितना होता है, माइनस बी बाई कितना होता है, यू होता है, माइनस बी बाई कितना होता है, यू होता है। अब एम का वैल्यू कितना दिया है, एक दशमलव पाँच दिया है और यहाँ पे माइनस बी को वैसे रहने देना है। अब प्रतिबिंब की दूरी, वस्तु की दूरी कितना दिया है, तीस दिया है। देखिए चाहे उत्तल रहे चाहे अवतल दिया, दिया रहे, ठीक है, दोनों में यू का वैल्यू क्या होता है, माइनस में होता है, लेकिन अभी ये पता नहीं कौन सा है, लेकिन वस्तु की दूरी तो दोनों माइनस होता है, तो इसको कितना लेंगे, माइनस के तीस लेंगे। कितना लेंगे, माइनस के तीस। तो माइनस माइनस से क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब गुणा करेंगे तो कितना होगा, पंद्रह तीन पैंतालीस, कितना होगा पैंतालीस, एक जीरो और लग जाएगा, लेकिन एक अंक पे दशमलव लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये पैंतालीस हो जाएगा, यानी बी का वैल्यू कितना होगा, पैंतालीस हो जाएगा। अब बी देखिए क्या है, पॉजिटिव है, बी क्या है, पॉजिटिव है, यानी अगर बी पॉजिटिव है तो ये कहाँ बनेगा भाई, बी का अगर वैल्यू पॉजिटिव है तो ये कहाँ बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा। कहाँ बनेगा ये, दर्पण के पीछे बनेगा। और कितनी दूरी पे, पैंतालीस सेंटीमीटर। देखिए बीस सेंटीमीटर दो ऑप्शन तो ऐसे कट जाएगा। अब है दर्पण के सामने और दर्पण के पीछे, ठीक है, दर्पण के। अब देखिए अगर बी का वैल्यू पॉजिटिव है, ठीक है, बी का वैल्यू पॉजिटिव है, इसका मतलब ये कहाँ बन रहा है, दर्पण के पीछे, यानी उत्तल दर्पण होगा। कौन सा होगा, उत्तल दर्पण हो जाएगा। तो उत्तल दर्पण में कहाँ बनता है प्रतिबिंब, भाई उत्तल दर्पण में कहाँ बनता है, दर्पण के पीछे बनता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन है, यदि एक गोली दर्पण का आकार इस प्रकार बढ़ता है कि उसकी वक्रता त्रिज्या दोगुनी हो जाती है तो उसका फोकस दूरी, तो हम जानते हैं कि आर किसके बराबर होता है, आर जो है वो टू एफ के बराबर होता है, आर टू एफ के बराबर होता है। अब वक्रता त्रिज्या के क्या होगा, ये समानुपाती है, तो अगर ये दो गुना होगा तो इसका फोकस दूरी भी क्या हो जाएगा, दुगुनी हो जाएगी। तो इसकी फोकस दूरी भी कितनी हो जाएगी, दोगुनी हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए न्यूमेरिकल का क्वेश्चन है, कह रहा है यदि किसी वस्तु को 30 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब बनेगा। प्रतिबिंब कितनी दूरी पे बनेगा, तो बस न्यूमेरिकल लगाते हैं कि फार्मूला होता है एक बटे एफ बराबर एक बटे एफ बराबर कितना होता है, एक बटे बी प्लस के एक बटे यू. एक बटे कितना होता है, यू होता है। अब एक बटे एफ का वैल्यू कितना दिया, फोकस का वैल्यू दिया है तीस सेंटीमीटर। और ध्यान देना है यहाँ पर उत्तल दर्पण है, उत्तल दर्पण में फोकस दूरी क्या होता है, प्लस में होता है, यानी कितना हो जाएगा, एक बटे तीस हो जाएगा। यहाँ पर बी का वैल्यू निकालना है, ऐसे रहने देना है। और यू का वैल्यू देखिए, चाहे दर्पण किसी भी प्रकार का हो, यू का वैल्यू क्या होता है, दोनों में माइनस होता है, तो इसको कितना रखेंगे, माइनस के बीस रखेंगे। कितना रखेंगे, माइनस के बीस रखेंगे। ये बीस लिखा हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा मेरा पेन थोड़ा अच्छा काम नहीं करता है, ठीक है। तो अगर b का वैल्यू यहाँ निकालना रहेगा तो एक बट्टे बी किसके बराबर, ये माइनस बीस से इधर जाएगा प्लस बीस हो जाएगा, तो कितना होगा, एक बट्टे तीस ठीक है, एक बटे कितना होगा तीस, अब प्लस के कितना होगा एक बटे बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक बटे बीस हो जाएगा, ठीक है। अच्छा तीस और बीस का एलसीएम कितना होगा, तीस और बीस का एलसीएम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये साठ ही आ जाएगा, कितना आ जाएगा साठ ही आ जाएगा। तो तीस दूना साठ, ठीक है, तीस दूना क्या होगा साठ होगा, अब बीस तिया साठ होगा, बीस तिया कितना होगा साठ। तो देखिए यहाँ दो है तीन है तो कितना होगा पाँच बट्टे साठ हो जाएगा, पाँच बट्टे कितना हो जाएगा साठ। पाँच से काटेंगे कितने बार कटेगा, बारह बार कट जाएगा, कितने बार बारह, यानी एक बटे बी बराबर बारह है तो बी बराबर कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा प्लस में। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। थोड़ा यहाँ पेन थोड़ा काम कम काम करता है, लेकिन जो बोल रहे हैं उसको सुनते रहिएगा और कैलकुलेशन अपने तरीके से करिएगा, मेथड हम बता दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि अवतल दर्पण का वक्रता केंद्र स्थित होता है। तो अवतल दर्पण है तो अवतल दर्पण में देखिए अवतल दर्पण हमारा यही होगा, ठीक है। अवतल दर्पण है तो अवतल दर्पण में चाहे फोकस पूछे और चाहे वक्रता केंद्र पूछे, ये कहाँ होते हैं, दर्पण के सामने होते हैं। कहाँ होते हैं, दर्पण के सामने होते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। देखिए यदि ये इसका पहला पार्ट नहीं देखें तो उसको जरूर देख लीजिए, क्योंकि पहले पार्ट में हमने डायग्राम से सब समझाया है। तो पहले पार्ट देखने के बाद दूसरा पार्ट ये वाला देखिएगा, अगर देख लिए हैं तो अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण प्रकाश के परावर्तन के संबंध में कौन सा कथन सही है, आपको बताना कौन सा कथन सही है। कह रहा उत्तल दर्पण इसके मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणों को अपसारित करता, अपसारित नहीं करता, अभिसार, अभिसारित नहीं करता, अपसारित करता। देखिए जैसे मान लेते हैं हम कोई बनाते हैं उत्तल दर्पण, ठीक है, क्या बनाते हैं, उत्तल दर्पण बनाते हैं। तो देखिए यहाँ से जब प्रकाश की किरणें आएगी, ठीक है, तो अब यहाँ से क्या होगी, टकरा के ऐसे जाएगी, यहाँ से जैसे गई यहाँ से जाएगी, तो अब ये क्या हो रही, प्रकाश की किरणें फैल रही है, यानी अपसारित हो रही है। यहाँ पे अपसारित लिख लिख दिया, इसलिए क्या होगा, गलत होगा। यहाँ पे हमें सही कथन बताना है, ठीक है। खैर अवतल दर्पण इसके मुख्य अक्ष के समांतर आपतित प्रकाश किरणों को अभिसारित करता है, ठीक है। ये क्या करता है, अभिसारित करता है। अवतल क्या करता है, अभिसारित करता है, सही है। अभिसारित मतलब देखिए जैसे यहाँ पर हम मान लेते हैं कोई उत्तल दर्पण बनाएंगे तो इसमें मुख्य अक्ष होगा, तो यहाँ से प्रकाश की किरणें जाएगी, एक इस बिंदु पर आएगी, यहाँ से जाएगी इस पे आएगी, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, अभिसारित हो रहा है। क्या हो रहा है, अभिसारित हो रहा है, यानी ये वाला क्या है, सही है। उत्तल दर्पण वास्तविक और आभासी, भाई उत्तल दर्पण सिर्फ आभासी बनाता है, वास्तविक नहीं बनाता है, तो ये वाला भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अवतल दर्पण वास्तविक और आभासी बनाता है, दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाते हैं, सही होगा। देखिए अवतल दर्पण में छह कंडीशन वस्तु रखने को होता है, ठीक है। पहले पांच कंडीशन में क्या होता है, वास्तविक बनता है, और छठवें कंडीशन में आभासी बनता है, ठीक है। इसके हमने पहले वाले वीडियो में बनाया था, उसको जरूर देख लीजिएगा। तो ये वाला इसका कौन सही होगा, डी वाला सही हो जाएगा, यानी बी और डी सही होगा। बी और डी किस ऑप्शन में है, सी में, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को एक बारह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने छः सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब की दूरी पर बनेगा और किस प्रकार का बनेगा। तो सबसे पहले न्यूमेरिकल दिया है तो पहले इसको क्या करते हैं, लगाते हैं, ठीक है। तो अब देखिए दर्पण कौन सा अवतल है, तो अवतल है तो सब माइनस होगा, तो एक बट्टे एफ बराबर कितना होगा, एक बट्टे बी प्लस एक बट्टे कितना होगा, यू होगा। अब एक बट्टे एफ का वैल्यू कितना दिया है, बारह दिया है, अवतल है तो माइनस के बारह लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा, माइनस के बारह लेना पड़ेगा। अब देखिए, अब यहाँ पर हम बराबर का चिन्ह लगाते हैं, एक बट्टे बी ऐसे रहने देते हैं, एक बट्टे यू निकालते हैं। छः सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है तो कितना होगा, माइनस के छः होगा। कितना होगा, माइनस के छः होगा। अब माइनस छः इधर जाएगा कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि एक बट्टे बी किसके बराबर होगा, ये माइनस के एक बट्टे बारह। कितना होगा, माइनस के एक बट्टे बारह प्लस के कितना होगा, एक बट्टे छः हो जाएगा। अब इसका एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो कितना ये आएगा, ये कितना आ जाएगा भाई, बारह ही आएगा। एलसीएम कितना आएगा, बारह आएगा। तो ये कितना ऊपर आएगा, माइनस एक आएगा, छः दूनी बारह तो ये प्लस के दो आएगा। तो दो में से एक जाएगा कितना होगा, एक, एक बटे कितना है, बारह, एक बटे कितना है, बारह। एक बटे बी बराबर एक बटे बारह है तो बी बराबर कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह। तो देखिए इसमें बारह है, इसमें बारह, तो दो ऑप्शन तो ऐसे कट जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बी का वैल्यू किस में आया है, प्लस में बारह आया है, ठीक है। बी का वैल्यू किस में आया, प्लस में बारह आया है। तो जब प्लस में बारह आया है तो कैसे बनेगा, आभासी बन जाएगा। कहाँ बनेगा, आभासी बनेगा। नहीं कहाँ बन रहा है ये, देखिए कहाँ बन रहा है, आभासी बनेगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, डी वाला सही होगा। देखिए अवतल दर्पण का यानी कौन सा कंडीशन है, आभासी तभी बनता है जब जो वस्तु कहाँ पे रखा गया होगा, ये फोकस और पोल के बीच में रखा जाता है तो इसका दर्पण के पीछे बनता है, और दर्पण के पीछे बनता है तो क्या होता है, आभासी होता है। और उसके पहले वाले वीडियो में बताए थे, यही एक कंडीशन होता है जहाँ बी का वैल्यू किस में आता है, प्लस में आता है। बी का वैल्यू किस में आता है, प्लस में आता है। बाकी सभी कंडीशन में बी का वैल्यू क्या होता है, माइनस में होता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके ध्रुव पी और फोकस पी के बीच स्थित किसी बिंदु पर रखा गया है, निर्मित प्रतिबिंब होगा। देखिए वही क्वेश्चन पूछा है कि ध्रुव और फोकस के बीच रखा गया है, तो जब ध्रुव और फोकस के बीच रखा जाता है तो प्रतिबिंब कैसे बनता है, आभासी बनता है। कैसे बनता है, आभासी बनता है। आभासी में हमेशा कैसा बनता है, सीधा बनता है। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही होगा। कौन सा होगा, सी वाला सही होगा। देखिए प्रतिबिंब दो ही प्रकार का बनता है, एक तो आभासी बनता है, एक वास्तविक बनता है। आभासी में बताएं तो आभासी याद करने ट्रिक होता है, कहीं पर भी आपको पता चल जाए आभासी बन रहा है तो आभासी में देखिए सी लगा है तो क्या होगा, सीधा बनेगा। और वास्तविक में हमेशा उल्टा बनता है, वास्तविक में हमेशा उल्टा बनता है, आभासी में हमेशा सीधा बनता है, ठीक है। तो छठवां कंडीशन की बात कर रहा है तो इसमें कैसा होगा, आभासी और सीधा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होती है। आपको बताना है कि उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, धनात्मक होती है। उत्तल दर्पण में सिर्फ यू का वैल्यू माइनस में होता है और एफ और वी का वैल्यू दोनों का प्लस में होता है, तो क्या होगा, फोकस दूरी धनात्मक हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को 9 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 18 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया, दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन ज्ञात करना है। इसका आंसर आपको खुद करके कमेंट करके बताना है कि कौन सा आएगा, ठीक है। हम आपको बता दे रहे हैं इसका डी ऑप्शन सही होगा, ठीक है। लगाना कैसे हमने इसके पहले वाले वीडियो में आपको समझा दिया है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि गो एक गोली दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा। तो जो आवर्धन होता है तो रेशियो तो होता है, तो पहले देखिए माइनस लगा हुआ माइनस लगा हुआ है, ये काट देंगे, ठीक है। तो बताएं हैं जो आवर्धन होता है क्या होता है, माइनस बी बाई यू होता है, ठीक है। ये प्रतिबिंब की दूरी होता है, ये वस्तु की दूरी होती है। तो पर या फिर क्या होता है, इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं आई अपान ओ, ये किसके बराबर होता है, आई अपान ओ। आई क्या होता है, प्रतिबिंब की लंबाई होता है, यानी आई से इमेज हो गया, यानी प्रतिबिंब की लंबाई ओ से ऑब्जेक्ट यानी वस्तु की लंबाई, ठीक है। तो यहाँ देखिए प्रतिबिंब की ऊंचाई या लंबाई या ऊंचाई करें तो प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। देखिए चाहे प्रतिबिंब की ऊंचाई कहे चाहे लंबाई कहे या वस्तु की ऊंचाई या लंबाई कहे, बात एक होगी। और इसमें क्या होगा, प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी होता है, दोनों फार्मूले आवर्धन के होते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को एक दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब की दूरी पर बनेगा। तो देखिए यहाँ पर सीधे सीधे कह दिया है दर्पण कौन सा है, उत्तल दर्पण है। कौन सा दर्पण है, उत्तल दर्पण है। उत्तल दर्पण में हमेशा प्रतिबिंब क्या बनता है, आभासी ही बनता है। उत्तल दर्पण में हमेशा कैसा बनता है, आभासी बनता है, तो वास्तविक तो बनेगा नहीं, वैसे दो ऑप्शन कट जाएगा। अब यहाँ पर देखिए फार्मूला लगाते हैं कि क्या होता है, एक बट्टे एफ बराबर एक बट्टे बी, एक बट्टे बी और प्लस के एक बट्टे यू से लगाएंगे। तो एक बट्टे एफ का वैल्यू कितना दिया है, फोकस दूरी और उत्तल में प्लस होता है तो फोकस दूरी कितना दिया है, दस दिया है। एक बट्टे कितना दिया है, दस दिया है, एक बट्टे दस दिया है। और ये कितना, एक बट्टे बी और प्लस के एक बट्टे यू, यू का वैल्यू माइनस में लेना है, चाहे उत्तल रहे चाहे अवतल रहे, ठीक है। तो पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है, यानी कितना होगा, माइनस के पंद्रह। अब ये माइनस पंद्रह इधर जाएगा कितना हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, यानी कितना होगा, एक बट्टे बी बराबर किस किसके होगा, एक बट्टे दस और प्लस एक बट्टे कितना होगा, पंद्रह होगा, ठीक है। एक कितना होगा, पंद्रह होगा। अब देखिए इसका जब एलसीएम आप लेंगे तो कितना आ जाएगा, दस और पंद्रह के एलसीएम कितना आएगा, तीस आएगा। तो दस तिया तीस होगा और पंद्रह दूनी तीस होगा, तो तीन दो ऊपर कितना हो जाएगा, पाँच, और पाँच से काटेंगे कितना होगा, छः हो जाएगा, यानी छः सेंटीमीटर वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, अच्छा देखिए ये ये तो पहले काट दिया, आभासी में छः सेंटीमीटर, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। अब देखिए कह रहा है यदि किसी वस्तु को 15 सेंटीमीटर की दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने रखा जाता है, उसका प्रतिबिंब वस्तु की ओर 45 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है। दर्पण से वस्तु की दूरी ज्ञात करना है, तो दर्पण से वस्तु की दूरी ज्ञात करना है। इसका आंसर आप खुद कर, कमेंट करके बताएंगे कितना आ रहा है, क्योंकि न्यूमेरिकल हमने पहले वीडियो में काफ़ी सारा लगवाया, इसमें भी तीन चार लगवा चुके हैं। तो लगाने का तरीका आपको पता चल गया है, इसको खुद लगाइएगा। इसका हम आपको आंसर सीधे बता दे रहे हैं कितना आएगा। आप जब लगाएंगे तो इसका बाईस दशमलव पाँच आएगा, ठीक है, बाईस दशमलव पाँच आएगा। कॉपी पे आप खुद लगाइएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोली दर्पण के मुख्य फोकस वक्रता केंद्र और ध्रुव से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को के रूप में जाना जाता है, तो उसको क्या बोला जाता है? मुख्य अक्ष बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मुख्य अक्ष बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एक, एक गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है तो फोकस दूरी कितनी होगी? तो वक्रता त्रिज्या का जो आधा ही क्या होता है उसकी फोकस दूरी होती है। अगर ये 40 है तो कितनी हो जाएगी? 20 हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? 20 हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश की किरण जब प्रकाश की किरण अवतल दर्पण के ध्रुव पर तिर्यक रूप से आपतित होती है तो परावर्तित किरण होगी। तो परावर्तित किरण क्या होगी यही आपको बताना है। तो देखिए जब किरण अवतल दर्पण के ध्रुव पर तिर्यक रूप से आपतित होती है, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, जो ये आपतित कोण होता है परावर्तित कोण के क्या होता है, बराबर होता है, यानी कोण आई कोण आर के बनाते हुए वापस हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक गोली दर्पण एक सीधा तथा छोटा प्रतिबिंब निर्मित करता है, ठीक है, कैसा? सीधा और छोटा प्रतिबिंब निर्मित करता है। गोली दर्पण के बारे में सही कथन की पहचान करना है। आपको इसमें बताना है कि कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही है। दर्पण अवतल है, ठीक है, दर्पण कैसा है? अवतल है। तो छोटा प्रतिबिंब देखिए अवतल दर्पण में क्या होता है, छोटा भी बनता है, बराबर भी बनता है, बड़ा भी बनता है। तो हम अवतल दर्पण नहीं कह सकते हैं कि होगा, ठीक है, नहीं, जब दर्पण अवतल नहीं होगा तो क्या होगा, उत्तल होगा। तो दर्पण एक आभासी प्रतिबिंब निर्मित करता है। देखिए अब यहाँ पर सीधा लिखा हुआ, तो जब भी सीधा है तो पता है सीधा प्रतिबिंब तभी बनता है जब कैसा हो, आभासी हो, यानी बी वाला सही दिया है। दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक है, दर्पण की फोकस दूरी क्या धनात्मक है, क्योंकि अगर ये उत्तल की बात कर रहा है, किसका कर रहा है, देखिए आभासी और सीधा किसमें बनता है, उत्तल में। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, धनात्मक होती है। तो बी सी वाला भी सही होगा, यानी बी सी वाला सही हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोली दर्पण के ध्रुव और फोकस दूरी के बीच की दूरी कितनी होती है। अब इसमें क्या लगा, गोली दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी, ठीक है, तो ये कितनी होती है। देखिए मान लेते हैं हम बनाते हैं, ये हमारा उत्तल दर अवतल दर्पण हो गया, ये हमारा ध्रुव हो गया, ये हमारा वक्रता केंद्र हो गया, ये हमारा क्या हो गया, फोकस हो गया। तो यही तो पूछा ध्रुव और फोकस। अच्छा देखिए ध्रुव और फोकस, तो ये हमारा फोकस, तो ये पूरा क्या होता है, रेडियस होता है, ठीक है, ये क्या होता है, रेडियस होता है। इसके बीच का दूरी क्या होता है, फोकस होता है। यानी अगर ये पूरा आर है तो ये कितना होगा, ये आर बाई टू होता है, ये भी कितना होता है, आर बाई टू होता है। तो यही तो पूछा क्वेश्चन में पूछा है ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी कितना होता है, कितना होगा, आर बाई टू होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ये वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके फोकस और ध्रुव पी के बीच स्थित किसी बिंदु पर रखा गया है, प्रतिबिंब स्थित किसी बिंदु पर बनेगा और होगा। तो अभी बताएं, देखिए जब भी अवतल दर्पण की बात करेगा तो देखिए ध्रुव फोकस और ध्रुव के बीच जो छठवां कंडीशन होता है, ठीक है, तो जब छठवां कंडीशन ये हमारा क्या हो गया, फोकस हो गया ध्रुव। तो जब वस्तु यहाँ रखा जाता है तो जो प्रतिबिंब बनता है वो कहाँ बनता है, दर्पण के पीछे बनता है। कहाँ बनता है, दर्पण के पीछे बनता है और बड़ा बनता है। तो दर्पण के पीछे देखिए बीच नहीं बनेगा, किसी के बीच नहीं बनता, तो दर्पण के पीछे बनता है और बड़ा बनता है। ध्यान रखिएगा वस्तु से हमेशा बड़ा बनता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही होगा, छोटा वाला कट जाएगा। अभी पहले वीडियो हमने वहाँ पर पूरा डायग्राम से समझाया था, तो पहला वीडियो जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब उसी ओर 15 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है, तो दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए अब क्वेश्चन फार्मूला तो जान ही रहे हैं कि एक बटे एफ बराबर कितना होता है। चलिए फिर से लिख दे रहे हैं, एक बटे एफ बराबर कितना होता है, एक बटे बी प्लस के एक बटे यू. अब इसी से लगाएंगे, फोकस दूरी कितना दिया है, दर एक किसी वस्तु को 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब, अच्छा फोकस दूरी ही निकालना है तो फोकस दूरी ऐसे निकाल लीजिएगा। अब अवतल दर्पण दिया है तो क्या होगा, सब माइनस में हो जाएगा। इसका दर्पण के सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया, 15 सेंटीमीटर की दूरी पर उसका प्रतिबिंब बनता है, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस के 15 हो जाएगा। कितना होगा, माइनस के 15। अच्छा देखिए यहीं कर दे रहे हैं, प्लस का क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि यू का वैल्यू यहाँ माइनस रखेंगे तो ये प्लस माइनस से क्या होगा, माइनस हो जाएगा, हम डायरेक्ट माइनस कर दे रहे हैं, ठीक है। अब इसका एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम कितना होगा, 15 10 का एलसीएम कितना होता है, 30 होता है, तो कितना होगा, 30 होगा। तो 15 दूनी 30 होगा और 10 तिया 30 होगा, यानी कितना हो जाएगा, माइनस के पाँच, माइनस के पाँच बटे तीस, यानी काटोगे तो कितना होगा, छः बार हो जाएगा, पाँच छः तीस, यानी एफ का वैल्यू माइनस छः हो जाएगा। कितना होगा, माइनस छः होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में अवतल दर्पण वास्तविक प्रतिबिंब निर्मित करता है? तो वास्तविक प्रतिबिंब निर्मित करता है अवतल दर्पण में। देखिए तो एक ही कंडीशन आता है जब क्या होता क्या होता है कि फोकस दर्पण के पीछे बनता है तो वहाँ पे आभासी बनता है, बाकी सभी में वास्तविक ही बनता है, ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं कौन सा सही होगा, ठीक है। तो अब देखिए कह रहा है जब वस्तु फोकस और ध्रुव के मध्य रखा जाता है, तो देखिए फोकस और ध्रुव के मध्य रखते हैं तो दर्पण के पीछे बनता है और वहाँ पे आभासी हो जाता है। यहाँ पे वास्तविक पूछा है तो यानी ये क्या है, गलत हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखिए यही की कंडीशन होता है जहाँ पर आभासी बनता है। जब वस्तु को अनंत पे रखा जाता है तो फोकस पे बनता है और वास्तविक होता है, ये सही है। जब वस्तु को फोकस पे रखते हैं, ठीक है, जब फोकस पे वस्तु को रखते हैं तो प्रतिबिंब अनंत पे बनता है, यानी ये भी सही हो जाएगा, यानी दूसरा और तीसरा वाला। तो दूसरा और तीसरा किसमें दिया है, ए में, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि दस सौ सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले एक अवतल दर्पण से ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी इनमें से कितनी होगी। अब इसमें पूछा ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी, ठीक है। इसमें क्या पूछा है, ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी कितनी होगी। तो भाई देखिए ये तो वही बात हो गई, ये ध्रुव हो गया और ये क्या हो गई, वक्रता केंद्र हो गई। इसी को तो त्रिज्या भी बोला जाता है, इसी को वक्रता त्रिज्या भी बोला जाता है। और ये कितना दिया, वक्रता त्रिज्या कितना दिया, सौ सेंटीमीटर, तो ये भी कितना होगा, सौ ही होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ये वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश किरण 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले उत्तल दर्पण, ध्यान दीजिएगा उत्तल दर्पण ध्रुव पी के बिंदु पर एम, ध्रुव पी के बिंदु एम पर आपतित होती है यह समान पथ के अनुदिश वापस परावर्तित होती है और इसकी वक्रता केंद्र सी से आती हुई प्रतीत होती है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हुए पीसी होगा। आपको बताना है कि पीसी कितना होगा, तो पीसी कितना हो जाएगा यही आपको बताना है, ठीक है। तो कह रहा है कि देखिए मान लेते हैं कौन सा दर्पण है, इसमें कहा उत्तल दर्पण, तो उत्तल दर्पण को बनाते हैं। देखिए उत्तल दर्पण में परावर्तक सतह उभरा हुआ होता है। अब यहाँ एक मुख्य अक्ष बनाते हैं, ठीक है, इसका ये सी हो जाएगा वक्रता केंद्र, इसका ये क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में कहा है वक्र 20 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाली, यानी ये वाला जो यहाँ से यहाँ तक ये कितना है, ये 20 सेंटीमीटर है। कि उत्तल ध्रुव कितना दिया है, ध्रुव ही तो होता है पी होता है, कितना होता है, पी होता है। ध्रुव पी के बिंदु एम पर आपतित होती है, ध्रुव जान लें पी है, मान लेते हैं यहाँ पर आपतित होती है, ऐसे किरण आ रही है, ठीक है, और अनुदिश वापस परावर्तित होती है, इसके वक्रता केंद्र सी से आती हुई प्रतीत होती है। अच्छा देखिए वक्रता केंद्र सी से आती हुई प्रतीत हो रही, तो यहाँ तक आएगा, इसको डॉट डॉट मिलाते हैं, फिर अगर सी पे आए, देखिए वक्रता केंद्र सी पे आ रहा है तो वापस भी किस पे जाएगा, सी पे ही जाता है, ठीक है। तो नई कार्तिकीय चिन्ह पालन करते हुए पीसी का वैल्यू कितना होगा, ये पीसी का वैल्यू यही तो बताना है। तो पीसी का वैल्यू ये कितना दिया था, बीस दिया, तो ये भी कितना ही होगा, बीस होगा, ये भी कितना होगा, बीस ही तो होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि नई कार नई कार्तीय चिन्ह प्रॉपर्टी का पालन करते हुए किसी उत्तल दर्पण का वक्रता केंद्र 18 सेंटीमीटर स्थित है, इसका फोकस दूरी कितना होगा? तो वक्रता केंद्र का आधा होता है, तो अगर ये 18 है तो कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को 6 सेंटीमीटर की फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने 24 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन कितना होगा? तो देखिए इसके भी पहले एक क्वेश्चन हमने छोड़ा है, ठीक है, उसको हमने कहा है कि उसको आपको खुद लगाना है, इसको भी आपको खुद लगाना है। कितना आएगा? डी आएगा। कितना आएगा? डी आएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को हम लगा ही देते हैं, क्योंकि इसी प्रकार का एक क्वेश्चन पहले भी छोड़ दिए थे, तो आपको हम लगा के बताते हैं कैसे लगाना है, ठीक है। कैसा दर्पण है? अवतल दर्पण है। तो देखिए फार्मूला आपको पता होना चाहिए कि एक बटे एफ किसके बराबर होता है, एक बटे बी प्लस एक बटे यू के क्या होता है, बराबर होता है। अब देखिए कह रहा है छः सेंटीमीटर की फोकस दूरी है तो कितना होगा, माइनस के छः होगा। कितना होगा, माइनस के छः हो जाएगा, ठीक है। और ये कितना होगा, एक बटे दर्पण के सामने चौबीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, तो वस्तु रखा गया है तो पहले हम प्रतिबिंब की दूरी निकालेंगे, ठीक है। अभी क्या होगा, माइनस के चौबीस होगा। कितना होगा, माइनस के चौबीस, माइनस के चौबीस इधर आएगा प्लस के चौबीस हो जाएगा। ये कितना होगा, माइनस के एक बटे छः, इधर कितना होगा, प्लस के चौबीस हो जाएगा। कितना होगा, प्लस के चौबीस, तो एल सेम कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो इधर कितना होगा, छः चौक चौबीस होगा, तो माइनस के चार होगा। कितना होगा, माइनस के चार, और चौबीस से कम चौबीस, तो कितना होगा, माइनस तीन बटे चौबीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस के तीन बटे चौबीस, काटेंगे कितना होगा, तीन आठ चौबीस, यानी बी का वैल्यू अगर हम देखा जाए तो कितना हो जाएगा, एक, देखिए एक बटे बी बराबर एक बटे आठ आया तो बी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस के आठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बी का वैल्यू माइनस के आठ होगा। कितना होगा, माइनस के आठ। अब आवर्धन पूछा है तो आवर्धन एम बराबर कितना होता है, माइनस माइनस के बी बटे यू होता है, माइनस फार्मूले में होता है तो माइनस रख देंगे। अब देखिए बी का वैल्यू कितना दिया, माइनस आठ दिया है, तो माइनस के आठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, माइनस के आठ हो जाएगा। यू का वैल्यू कितना होगा, माइनस के चौबीस हो जाएगा। कितना होगा, माइनस के चौबीस होगा, ठीक। कितना होगा, माइनस के चौबीस, तो माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, आठ तिरिक चौबीस, कितना होगा, आठ तिरिक चौबीस, ऊपर एक है नीचे तीन है, तो एक बटे तीन होगा, लेकिन यहाँ पर माइनस है तो माइनस एक बटे तीन होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन है किसी वस्तु को बारह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने आठ सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, इसका प्रतिबिंब दूरी पर बनेगा। बस अब देखिए इसमें क्या होता है फार्मूला, एक बटे एफ बराबर एक बटे बी प्लस के एक बटे कितना होता है, यू होता है। ये फार्मूला आपको पता होना चाहिए। फोकस दूरी, अब देखिए दर्पण अवतल दिया तो माइनस होगा, यानी माइनस के कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, माइनस के कितना होगा, एक बट्टे बारह होगा। कितना होगा, एक बट्टे बारह। ये कितना दिया, एक बट्टे बी दिया है। यू का वैल्यू कितना है, आठ सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया, माइनस के आठ हो जाएगा। अब ये इधर जाएगा क्या होगा, प्लस हो जाएगा, यानी एक बट्टे बी बराबर किसके हो जाएगा, ये माइनस के एक बट्टे बारह, ये कितना होगा, प्लस के एक बट्टे आठ हो जाएगा। ठीक है, अब जब एक बट्टे प्लस देखिए माइनस आठ है तो बराबर को उधर जाएगा प्लस आठ हो जाएगा। अब बारह और आठ के एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, चौबीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चौबीस। तो बारह दूनी चौबीस, तो माइनस के दो हो जाएगा। आठ तिरिक चौबीस तो तीन दूनी, अब देखिए आठ तिरिक चौबीस तो तीन होगा, तीन में से दो जाएगा कितना बचेगा, प्लस के एक बचेगा। कितना बचेगा, एक बचेगा। नीचे कितना है, चौबीस है। कितना है, चौबीस है। ठीक है, तो इसमें क्या पूछा था, यही तो पूछा था प्रतिबिंब की दूरी कितना होगा, चौबीस हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मान लीजिए किसी लड़के के सामने एक जादुई दर्पण रखा गया है, परिणाम स्वरूप लड़का देखता है कि उसके सिर का प्रतिबिंब समान आकार का है, उसके सिर का प्रतिबिंब समान आकार का है, उस उसके शरीर का मध्य भाग छोटा है और उसके पैरों का आकार बड़ा है, इसलिए सिर से नीचे तक जादुई दर्पण निम्न में से कौन से प्रतिबिंब दर्शाता है। ठीक है, तो कौन सा दर्शाता है यही आपको बताना है। ठीक है, तो अब देखिए कह रहा है कि परिणाम स्वरूप लड़का देखता है उसके सिर का प्रतिबिंब समान है, तो जहाँ प्रतिबिंब समान बनता है, इसके सबसे पहले वाले वीडियो में बताए थे प्रतिबिंब समान वहीं बनता है जब दर्पण क्या होता है, समतल होता है। तो देखिए समतल वाला हो जाएगा। ठीक है, इस समतल इसमें दी यानी दो ऑप्शन तो कट जाएंगे, ये वाला ये ये दो ऑप्शन कट जाएंगे। ठीक है, अगर प्रतिबिंब समान बन रहा है इसके मतलब क्या होगा, समतल दर्पण होगा। उसके बाद उसके शरीर का मध्य भाग छोटा है, मध्य भाग क्या है, छोटा है, तो मध्य भाग अगर छोटा है, ठीक है, मध्य भाग अगर छोटा है तो किस पर, देखिए हमेशा प्रतिबिंब छोटा किसमें बनता है, उत्तल दर्पण में बनता है। किसमें बनता है, उत्तल, क्योंकि अवतल में अलग अलग प्रकार के बनते हैं। तो कह रहा है कि मध्य भाग छोटा बनता है तो कौन सा दर्पण होगा, उत्तल होगा, ना कि अवतल होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। और उसके पैरों का आकार बड़ा है, पैरों का आकार बड़ा है तो कौन सा होगा, अवतल हो जाएगा, क्योंकि उत्तल में हमेशा वस्तु से छोटा ही बनता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि आपतित किरण तो परावर्तित किरण मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। यदि आपतित किरण कहाँ पे आए जो जिससे क्या होगा, उसका परावर्तित किरण मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। तो हम देखिए परावर्तन के तीन नियम आपको पहले बताए थे, ठीक है, हमने आपको परावर्तन के तीन नियम पहले बताए थे। मान लेते जैसे यह अवतल दर्पण है, कोई वस्तु, ठीक है, अगर मुख्य अक्ष के समांतर आ रही है तो वो हमेशा टकरा के कहाँ से जाएगी, ये फोकस दूरी से आती है। और दूसरा बताए थे फोकस दूरी से आती है तो ये टकरा के मुख्य अक्ष के समांतर जाती है। और तीसरा बताए थे अगर वक्रता केंद्र से आती है तो वक्रता केंद्र से जाती है। अब यहीं देखिए क्वेश्चन पूछा, यदि आपतित किरण तो परावर्तित किरण मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। परावर्तित किरण कैसे गुजरेगी, मुख्य फोकस से। तो परावर्तित किरण मुख्य फोकस से जब गुजरेगी, जो आपतित किरण क्या होगी, मुख्य अक्ष के समांतर आएगी। क्या आएगी, मुख्य अक्ष के समांतर आएगी, यानी अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर होगी। अब देखिए, किसी वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखे जाने से प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा? किसी वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखे जाने से प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? अगर वक्रता केंद्र पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब कहाँ बनता है? वक्रता केंद्र पर ही बनता है। हमने अवतल दर्पण के छह कंडीशन बताए थे, तो अगर कोई वस्तु सी पे रखा जाएगा तो सी पे ही बनता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अवतल दर्पण की फोकस दूरी। तो अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो क्या होती है? सदैव ऋणात्मक होती है, ठीक है। क्या होती है? सदैव ऋणात्मक होती है। अवतल दर्पण में बस बी का वैल्यू प्लस और माइनस दोनों हो सकता है, प्लस और माइनस दोनों हो सकता है। अगला क्वेश्चन है कि के बीच की दूरी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी कहलाती है। तो फोकस दूरी किसके बीच की दूरी कहलाती है, यही आपको बताना है, ठीक है। तो किसके बीच की दूरी कहलाती है आपको यही बताना है। तो चलिए कमेंट करके बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए मान लेते हैं अवतल दर्पण बनाते हैं, यहाँ पे हमारा ध्रुव हो गया, यहाँ पे हमारा वक्रता केंद्र हो गया, यहाँ क्या हो गया, फोकस हो गया। कह रहा के बीच की दूरी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी, तो फोकस दूरी यही तो हो गया, फोकस दूरी कहलाती है। तो किसके बीच कहलाती है? अब देखिए यहाँ पे तो है ना कि ये ध्रुव हो गया, ठीक है, ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच की दूरी ही क्या कहलाती है, फोकस दूरी। यही तो होगा, मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी क्या कहलाएगी, फोकस दूरी। तो ध्रुव और मुख्य फोकस कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि के बीच की दूरी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी कहलाती है। कह रहा के बीच की दूरी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी कहलाती है। तो अभी तो पढ़े हैं कि ध्रुव और मुख्य फोकस, ठीक है, तो क्या होगा, ध्रुव और मुख्य फोकस, यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ से दर्पण की यूज कहाँ किए जाते हैं वो वाले क्वेश्चन आएंगे। वाहन के पार्श्व पार्श्व दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब और प्रकृति किस प्रकार की होगी, ठीक है। वाहन के पार्श्व दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब की प्रकृति और प्रकृति किस प्रकार की होगी, तो किस प्रकार की होती है, पार्श्व दर्पण में कैसा बनता है, आभासी और सीधा बनता है। कैसे बनता है, आभासी और सीधा बनता है, ठीक है। पार्श्व मतलब देखिए जो साइड में, साइड मिरर जिसको बोला जाता है, ठीक है, इसे क्या बोला जाता है, साइड मिरर। पार्श्व दर्पण मतलब साइड, तो इसमें जब भी आप प्रतिबिंब देखेंगे तो इसमें आभासी बनता है, वास्तविक नहीं बनता। कैसे बनता है, आभासी बनता है। आभासी में हमेशा कैसा होता है, सीधा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही है। मुख्य अक्ष एक काल्पनिक रेखा होती है जो दर्पण के दोनों ओर विस्तृत होती है, ये बिल्कुल सही बात है। मुख्य अक्ष वक्रता केंद्र मुख्य फोकस और ध्रुव से होकर गुजरती है, ये भी सही है। वक्रित दर्पण का मुख्य अक्ष वक्रित होता है, ठीक है, कह रहा है वक्रित दर्पण का मुख्य अक्ष जो क्या होता है, वक्रित होता है। देखिए यही तो होता है। अब इसका जो अब ये क्या होता है, मुख्य अक्ष क्या होता है, सीधा होता है, यहाँ पे कह रहा है वक्रित होता है। वक्रित दर्पण का मुख्य अक्ष वक्रित नहीं होता, सीधा होता है, यानी ये गलत है। तो ए और बी सही है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अवतल दर्पण के लिए अनंत पर स्थित किसी वस्तु का प्रतिबिंब स्थित होता है, ठीक है। आपको बताना अवतल दर्पण के लिए अनंत पर स्थित किसी वस्तु का प्रतिबिंब, अगर कोई वस्तु अनंत पे रखा गया है तो ठीक है, उसका जो प्रतिबिंब कहाँ बनता है, उसके फोकस पे बनता है। कहाँ पे बनता है, उसके फोकस पे बनता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अवतल दर्पण के छह कंडीशन हम इसके पहले वाले पार्ट में बताए हैं, यदि वो पार्ट नहीं देखे हैं तो उसको जरूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक आपतित किरण अवतल दर्पण के फोकस से होकर गुजरती है तो परावर्तित किरण, ठीक है, तो क्या होगी, परावर्तित किरण। देखिए अब इसको पहले डायग्राम आपको समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो कह रहा है एक आपतित किरण अवतल दर्पण के फोकस से होकर गुजरती है। अब फोकस से अगर गुजरेगी, ठीक है, तो परावर्तित होकर कहाँ से आएगी, मुख्य अक्ष के समांतर होगी। तो परावर्तित किरण कहाँ होगी, मुख्य अक्ष के समांतर होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। इसी में देखिए समांतर दिया है, तो क्या होगा, ये सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोली दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी इसकी फोकस दूरी के पदों में है। तो भाई देखिए इसकी फोकस दूरी के पदों के बराबर होती है, ठीक है। तो जो आर होता है वो किसके बराबर होता है, टू एफ के बराबर होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोली दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता केंद्र के बीच की दूरी वक्रता त्रिज्या आर के पदों के बराबर होती है। तो आर किसके बराबर होता है, ठीक है। अच्छा देखिए आर के पदों के बराबर होती है, तो जो फोकस दूरी होता है, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच की जो दूरी होती है, ठीक है, वो किसके बराबर, फोकस दूरी किसके बराबर होती है, आर बाई टू के बराबर होती है। उसी का उल्टा पूछ लिया है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गोली दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे किसी वस्तु के प्रतिबिंब की ऊंचाई कितनी होगी, ठीक है। तो देखिए कह रहा है गोली दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे किसी वस्तु के प्रतिबिंब की ऊंचाई कितनी होगी। अच्छा देखिए चिन्ह की बात कर रहा है, तो जब नीचे की बात करेगा तो हमेशा क्या होता है, नकारात्मक होता है, ठीक है, निगेटिव बनता है, यानी माइनस में बनता है, ठीक है। कितना बनता है, नीचे अगर है तो नकारात्मक बनता है, ऊपर है तो पॉजिटिव बनता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि आपतित किरण होने पर किसी तारे का प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर प्राप्त होता है, ठीक है। तो देखिए कह आपतित किरण होने पर किसी तारे का प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर प्राप्त होता है, तो फोकस पर कब प्राप्त होगा यही आपको बताना है, ठीक है। तो कब होगा, मुख्य अक्ष के जब समांतर होगा। देखिए यहाँ पर मान लेते हैं अवतल दर्पण बना लेते हैं। अब कह रहा आपतित किरण होने पर किसी तारे का जो प्रतिबिंब अवतल दर्पण के फोकस पर प्राप्त होता है, तो देखिए फोकस पर तभी प्राप्त होगा जब वो क्या होगा, मुख्य अक्ष के समांतर होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? बी वाला सही हो जाएगा। मुख्य अक्ष के समांतर जाता है तभी तो परावर्तित फोकस से होता है। अगला क्वेश्चन है कि जब कोई परावर्तित किरण ध्रुव से और होकर गुजरता है तो उसी पथ का अनुसरण कर, करेगी, लेकिन विपरीत दिशा में, लेकिन विपरीत दिशा में। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसके? फोकस, फोकस समतल के लंबवत, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस प्रकार के प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किए जा सकते हैं। तो देखिए प्रतिबिंब पे प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किए जा सकते हैं। तो पर्दे पे जो प्रतिबिंब होता है वो हमेशा कैसा होता है? वास्तविक होता है, छोटा और बड़ा दोनों भी हो सकता है, ठीक है। पर्दे पर देखिए प्रोजेक्टर से आप देखे होंगे कि उसमें क्या होता है, अपने हिसाब से छोटा और बड़ा किया जा सकता है, लेकिन वो क्या होता है, वास्तविक होता है। तो कौन सा हो जाएगा इसका? ए वाला सही, ए और बी दोनों सही हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि परावर्तन के बाद वस्तु का समान आकार वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को रखा जाना चाहिए, ठीक है। तो वस्तु को कहाँ रखा जाना चाहिए यही आपको बताना है। तो कहाँ रखा जाना चाहिए इसके? अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर, ठीक है। अब देखिए कह रहे समान आकार, तो देखिए अवतल दर्पण का एक ही कंडीशन होता है जो सी वाला, ठीक है। अगर वस्तु इस सी पे रखते हैं नहीं वक्रता केंद्र पे रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब भी कहाँ बनता है? वक्रता केंद्र पर ही बनता है। और साइज की बात किया जाए तो कैसा बनता है? समान बनता है। तो यही तो क्वेश्चन में कहा परावर्तन के बाद वस्तु का समान आकार, तो एक ही कंडीशन होता है जहाँ पर समान बनता है, और वास्तविक तो बनता है और नीचे बनता है तो उल्टा भी बनता है। प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ पे रखा जाना चाहिए? उसके अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पे रखा जाना चाहिए। कहाँ पे रखना जाना चाहिए? अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पे। अब देखिए जैसे है उत्तल दर्पण में, ठीक है, अब समान आकार है तो उत्तल दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा बनता है, तो उत्तल दर्पण तो होगा नहीं। अवतल दर्पण के अनंत पे, भाई जब अनंत पे रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब फोकस पे बनता है और एक बिंदु के रूप में बनता है, तो ये भी नहीं होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। है किसी वस्तु को अवतल, किसी वस्तु को दर्पण रखने से वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा और समान आकार का। अच्छा देखिए समान आकार कह दिया है तो समान आकार कहाँ पे प्राप्त होता है? सी पर प्राप्त होता है नहीं। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि देखिए ये सब आपको छह कंडीशन अवतल दर्पण वाला याद होना चाहिए। उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को रखा जाना चाहिए। देखिए अब उल्टा तो नीचे ही बनता है, नीचे किसमें बनता है? अवतल दर्पण में बनता है, और बड़ा प्रतिबिंब बना आपको प्राप्त करना है, ठीक है। ये भी तो कहा है कि किस कैसा प्राप्त करना है कि बड़ा प्राप्त करना है, ठीक है। बड़ा प्रतिबिंब कहाँ पे प्राप्त किया जा सकेगा? जब वो सी और एफ के बीच रखा जाएगा। कहाँ पे रखा जाएगा? सी और एफ के बीच रखा जाएगा तो बड़ा और उल्टा और बड़ा प्राप्त होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? बी वाला सही होगा। देखिए छः कंडीशन में बताए थे, देखिए छः कंडीशन में बताए थे, जैसे ही आप बस को इधर लाते जाएंगे, ठीक है, बस को इधर लाते जाएंगे तो प्रतिबिंब का साइज क्या होता है, बढ़ता जाता है। क्या होता है, बढ़ता जाता है। तो जब वस्तु सी, ठीक है, जैसे मान लेते हैं ये सी है और ये कितना है, एफ है, ठीक है, तो सी तक तो क्या होता है, देखिए पहले छोटा बनता है, फिर वस्तु से थोड़ा सा क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा, वस्तु से अभी छोटा बनता है, सी पे क्या होता है, बराबर होता है। तो जैसे सी के इधर वस्तु रखा जाएगा तो प्रतिबिंब क्या होता है, बड़ा बनना लगता है। तो अगर सी और एफ के बीच रखा जाए तो जो प्रतिबिंब कैसा होगा, बड़ा बनेगा। कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। देखिए उत्तल दर्पण वाला तो ऐसे काट देना है क्योंकि बड़ा नहीं, उत्तल दर्पण में हमेशा छोटा बनता है, तो उत्तल दर्पण वाला ऑप्शन ऐसे भी कट जाएगा। अवतल दर्पण से अनंत पर, ठीक है, तो अनंत पे भाई रखेंगे तो अनंत पे बताएं तो बस कोई अनंत पे रखा जाएगा उसका प्रतिबिंब फोकस बनेगा और बिंदु के रूप में बनता है। तो ऐसे भी कौन सा ऑप्शन सही होगा, एक ही बचा बी वाला, वही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक बिंदु प्रकाश स्रोत से एक समांतर किरण पुंज उत्पन्न करने के लिए इनमें से किस प्रकाशिक उपकरण का प्रयोग किया जा सकता है। देखिए समांतर किरण पुंज की जब बात करेंगे तो ये सिर्फ अवतल दर्पण में संभव है, ठीक है, किसमें है, अवतल दर्पण में संभव है और उत्तल लेंस में, किसमें, उत्तल लेंस में है। ध्यान रखिए लेंस में उत्तल होगा और दर्पण में क्या होगा, अवतल होगा, क्योंकि जब आप देखिए अवतल दर्पण में हमने छह कंडीशन पढ़ा दिया है, उसको अगर आप समझ गए होंगे तब समझ जाएंगे, और लेंस आगे जब पढ़ेंगे तब समझ पाएंगे। ये समांतर किरण सिर्फ उत्तल लेंस में बनता है। तो ए और सी वाला सही होगा, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वस्तु को अवतल दर्पण के सामने कहाँ रखने रखने पर छोटा प्रतिबिंब निर्मित होता है। अवतल दर्पण के सामने कहाँ रखने पर छोटा प्रतिबिंब निर्मित होता है। अब देखिए अगर फोकस पे रखेंगे, ठीक है, फोकस पे रखेंगे तो वस्तु कहाँ बनेगा, अनंत पे बनेगा, अनंत पे बहुत बड़ा बनता है, यानी ये वाला ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है, ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। कह रहा फोकस और वक्रता केंद्र के मध्य, यानी कह रहा है कि फोकस, फोकस और वक्रता केंद्र के मध्य, तो फोकस और वक्रता केंद्र के मध्य रखेंगे तो बड़ा बनता है, ना कि छोटा बनता है, ये वाला भी हो जाएगा। वक्रता केंद्र से परे, ठीक है, वक्रता केंद्र से परे, तो जब इधर रखेंगे ये वक्रता केंद्र, इसको इधर रखेंगे तो हमेशा छोटा बनेगा, तो बी वाला सही हो जाएगा। ध्रुव और फोकस के मध्य, तो ध्रुव और फोकस के मध्य, ठीक है, अब देखिए कह रहे ध्रुव ए हो गया और फोकस, फोकस के मध्य जब रखेंगे तो ये पीछे बनेगा, ठीक है, और ये हमेशा क्या बनता है, बड़ा बनता है। यहाँ छोटा की बात किया है तो कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। अब देखिए इसका नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन, अब साठ क्वेश्चन बचे हैं, इसमें कितने क्वेश्चन बचे हैं, साठ, उसको नेक्स्ट वीडियो में पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।